नमस्कार, मैं doctor Ranjana Becon, senior consultant obstetrics gynaecology, Manipal hospital Ghaziabad, एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ गायनेकोलॉजी का एक नया टॉपिक लेकर, normal pregnancy and what to expect. बहुत खुशी होती है ये जान के कि आपके दिन चढ़े हैं और आप पहली बार या दूसरी बार फिर से प्रेग्नेंट हैं। लेकिन इस स्थिति में हम आगे कैसे बढ़ें, अपनी प्रेगनेंसी में अपना कैसे ख्याल रखें, इस बारे में हम कुछ चर्चा करेंगे। प्रथम प्रेगनेंसी हो तो और भी ज़्यादा खुशी का माहौल होता है। तो हम बात करते हैं कि प्रेगनेंसी को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं, फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर। तीन तीन महीनों के हिसाब से हम प्रेगनेंसी को आगे बढ़ाते हैं। जैसे ही आपके दिन चढ़ते हैं, आप सबसे पहले अपने गायनेकोलॉजिस्ट से मिलें और वो आपको यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट या serum beta HCG blood test से ये कंफर्म करके बताएंगी कि आप प्रेग्नेंट हैं। उसके बाद क्या करेंगे कि हम आपको देंगे कुछ विटामिन्स जो आपको प्रथम ट्राइमेस्टर में खाने होते हैं, जैसे folic acid, vitamin B twelve, और अपना ख्याल रखना होता है। आपको ख्याल रखने में क्या करना है, उचित खान पान रखना है, जंक फूड से बचना है और स्वस्थ भोजन करना है, बैलेंस डाइट लेनी है, फ्रूट्स ज़रूर खाने हैं, प्रोटीन बढ़ा के रखना है अपने डाइट में। इसके साथ ही प्रथम अल्ट्रासाउंड होगा इसमें आपका तकरीबन आठवें सप्ताह में। आठवें सप्ताह में होने वाले अल्ट्रासाउंड में हम ये चेक करेंगे कि बच्चे की धड़कन आ गई कि नहीं। एक बार बच्चे की धड़कन आ जाती है तो मदर का बेसलाइन एंटीनेटल प्रोफाइल यानी कि कुछ ब्लड टेस्ट करते हैं चेक करने के लिए कि मदर बिल्कुल ठीक है। उसके बाद हम आपको फिर से कहते हैं उचित रेस्ट करें, दिन में दो घंटा दोपहर में लेटने की कोशिश करें, रात में आठ घंटे की नींद लें और खूब पानी पिएं, दूध दही छाछ उचित मात्रा में लें। इसके पश्चात आता है कि हमारा सेकेंड अल्ट्रासाउंड कब होगा। सेकेंड अल्ट्रासाउंड हमारा होगा करीबन बारह हफ्ते पे, जिस वक्त हम बच्चे की नेज़ल बोन और न्यूकल ट्रांसलूसेंसी चेक करते हैं। इसमें बच्चे का स्कल, ब्रेन, रीढ़ की हड्डी, इन सब की बनावट की जांच की जाती है अल्ट्रासाउंड द्वारा। प्लस आपका एक ब्लड टेस्ट होता है जिसमें जिसे हम डबल मार्कर कहते हैं। डबल मार्कर में हम क्रोमोसोम थर्टीन, एटीन और ट्वेंटी वन की एबनॉर्मेलिटीज़ को रूल आउट करते हैं। डाउन सिंड्रोम आपने ज़रूर सुना होगा, डाउन सिंड्रोम को रूल आउट कर देते हैं बारहवें हफ्ते में। इसके पश्चात तीन महीने निकलने पर आपके ट्रीटमेंट में कैल्शियम और विटामिन डी, आयरन ये सब और ऐड हो जाता है। यदि प्रथम ट्राइमेस्टर में आपको नोजिया, वॉमिटिंग होती है, उसके लिए डॉक्टर को ज़रूर बताएं, वो आपके लिए उचित ट्रीटमेंट जोड़ेंगी। नोजिया वॉमिटिंग से बिल्कुल परेशान ना हो। प्रथम ट्राइमेस्टर में नोजिया वॉमिटिंग बहुत लोगों को होता है, लेकिन इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको अपना लिक्विड इंटेक बढ़ा के रखना है। द्वितीय ट्राइमेस्टर यानी कि चौथे महीने से क्या करना है। चौथे महीना जब आपका कंप्लीट होता है तब डॉक्टर आपको पेट से जांचती हैं। ऊपर से देखने पे हल्का सा प्रेगनेंसी बम्प महसूस होता है। हो सकता है डॉपलर से सुनने पर बच्चे की धड़कन भी ऊपर से सुनाई दे। तत्पश्चात 18 से 22 हफ्ते के बीच में बच्चे का लेवल टू अल्ट्रासाउंड किया जाता है। ये लेवल टू अल्ट्रासाउंड जो है बच्चे के पूर्ण संपूर्ण शारीरिक बनावट की जांच की जाती है कि सब कुछ बिल्कुल ठीक है। एनाटॉमिकल टेस्ट है ली बच्चे को टेस्ट किया जाता है, इसलिए इसको अनोमली स्कैन या लेवल टू स्कैन बोलते हैं। इस ट्राइमेस्टर में आपका इम्यूनाइजेशन भी होता है, यानी कि एक टेटनस का टीका लगता है, उसके एक महीने पश्चात आपको दूसरा बूस्ट्रिक्स या टीडैप का वैक्सीन लगता है, उसके एक महीने पश्चात आपको फ्लू वैक्सीन लगता है। इस प्रकार आपको द्वितीय ट्राइमेस्टर में आपका इम्यूनाइजेशन तीन एक एक महीने के अंतराल पर संपूर्ण कर दिया जाता है। फिर आपको छठे महीने पे दोबारा से ब्लड टेस्ट करने होते हैं। इन ब्लड टेस्ट में खास करके चेक किया जाता है जेस्टेशनल डायबिटीज़ को रूल आउट करने के लिए, जिसमें आपका ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट किया जाता है पिछहत्तर ग्राम ग्लूकोज से, तथा आपका haemoglobin, thyroid, blood glucose fasting PP, ये सब कुछ चेक किया जाता है। ये सब कुछ ठीक यदि है तो कोई घबराने की बात नहीं है और हम अपने थर्ड ट्राइमेस्टर में आराम से प्रवेश करते हैं। इस दौरान आप हर महीने अपने डॉक्टर से मिल रहे होते हैं। सातवें महीने में आपका अल्ट्रासाउंड होता है, जिसे हम ग्रोथ स्कैन कहते हैं। अल्ट्रासाउंड ग्रोथ स्कैन में बेबी का वेट और ग्रोथ, जैसे कि नाम से जाहिर है, हम पूरा चेक करते हैं। अल्ट्रासाउंड में ग्रोथ स्कैन होने पर हम अंदाज से सोचते हैं कि लगभग डेढ़ किलो इस वक्त बेबी का वेट हो चुका है और आपको हम फिर से एडवाइस करते हैं कि अब इस एक महीने में एक किलो बच्चे का वज़न बढ़ेगा, जो आपका आठवां महीना है, इसलिए आप अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट्स के साथ साथ उचित मात्रा में प्रोटीन का भी ख्याल रखें। इस दौरान आप अपने ब्लड प्रेशर और वेट का भी ध्यान रखें। टोटल प्रेगनेंसी में हम उम्मीद करते हैं कि आपका वज़न आठ से दस किलो बढ़ेगा। आठवें महीने में जब आपका कंप्लीट हो जाता है तब फीटल डॉपलर स्कैन यानी कि रंगीन अल्ट्रासाउंड करते हैं, जिसमें ये चेक करते हैं कि माँ की ओर से बच्चे की ओर जाने वाले ब्लड सर्कुलेशन एकदम सही तरीके से हो रहा है। यदि कुछ दिक्कत है तो उसमें दवाइयाँ जोड़ी जाती हैं, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है।
आठवां महीना जब सक्सेसफुली हो जाता है तब आप तैयारी करते हैं कि फुल टर्म Pregnancy में आप डिलीवरी के लिए तैयार हों। उस वक्त आप अपना प्रेगनेंसी बैग तैयार करते हैं कि बेबी के कपड़े तैयार रखने हैं, आपको अपना सामान तैयार रखना है। साढ़े आठ महीने के बाद हम उम्मीद करते हैं आप कभी भी लेबर में जा सकते हैं। इस प्रकार यदि नॉर्मल Pregnancy है तो केवल इतना ही कुछ होगा, लेकिन ध्यान रखें आपको हर महीना अपने डॉक्टर से मिलना है, उनके कहे अनुसार चलना है, वक्त से वैक्सीनेशन लगवाना है, वक्त से ब्लड टेस्ट कराने हैं और रोज़ अपने वक्त से मेडिसिन्स लेनी है और उचित खान पान का ध्यान रखना है। यदि और कोई आपके सवालात हों तो कृपया अपने डॉक्टर से लोकली ज़रूर मिलें। धन्यवाद।